अस्सलाम वालेकुम, hello viewers, welcome to my channel. तो यहाँ हमने ये नेवी ब्लू, ग्रीन और ये स्काई ब्लू और मस्टर्ड येलो, ये हमने फैब्रिक ले लिए हैं कपड़े के अकॉर्डिंग। तो हमने यहाँ पे रियॉन का फैब्रिक लिया है, गर्मी का सीज़न है इसलिए, वरना आप इसको सिल्क पर भी बना सकते हैं अगर पार्टी वेयर के लिए बना रहे हैं तो। तो ये हमारे पास पौने दो मीटर कपड़ा है जिसकी लेंथ थर्टी सिक्स इंच थी। अब हम इसे फोल्ड करेंगे और चौड़ाई इसकी हमने यहाँ पे तेरह इंच के करीब ले ली है। जितना आपका कोई ब्रॉड साइज़ हो हिप का या बस्ट का, उसके अकॉर्डिंग ले सकते हैं। अब ये मैंने आधे मीटर कपड़े को इस तरह रख लिया है। तो ये हमारा साढ़े ग्यारह इंच है, जो दोनों तरफ से आधा आधा इंच सिलाई में जाएगा तो दस इंच हो जाएगा। तो ये हमने इस तरह रख के इसको आगे और पीछे के लिए कट कर लेना है और फिर हम इसको स्टिच कर देंगे। ऊपर से मैंने सिलाई नहीं लगाई है। अब कपड़े को फोर फोल्ड में रखेंगे। तो अब इसकी जॉइंट के बाद जो लेंथ है तो यहाँ पर इसकी 47 हो गई है, जो कि सिलने के बाद 46 इंच हो जाएगी। तो हमने अपने साइज़ के अकॉर्डिंग यहाँ पे शोल्डर ले लिए हैं सेवन इंच और आर्म होल हमने यहाँ पे सेवन पॉइंट फाइव इंच लिया है। थोड़ा पाकिस्तानी लुक में है ये, तो थोड़ा इसमें लूज़ ही रहेगा। और चाक लेंथ जो मैंने 21 इंच पे मार्क कर ली है। बस्ट साइज़ हमारा 42 था, जिसमें हमने टू इंच लूजिंग ऐड कर ली और उसको फोर से डिवाइड कर लिया। तो हमने 11 इंच पे बस्ट का निशान लगा लिया है, मार्क कर लिया है। और हमने कमर में भी दो इंच लूजिंग ऐड की है और साढ़े नौ इंच पे कमर का मार्क कर लिया है। और हिप में हमने यहाँ पे सिर्फ डेढ़ इंच की लूजिंग ऐड की है और साढ़े ग्यारह इंच पे हिप का मार्क कर लिया है। अब यहाँ पे दो इंच हम और नीचे से डेढ़ इंच इस तरह स्विंग अलाउंस के लिए भी मार्क कर लेंगे। शोल्डर डाउन कर लेंगे हाफ इंच पर और यहाँ पे हम अंदर की तरफ पौना इंच के करीब ले लेंगे फ्रंट आर्म होल के लिए और फ्रंट आर्म होल की भी शेप ड्रॉ कर लेंगे। और यहाँ से ये हमारा नीचे की तरफ से एक इंच थोड़ा बढ़कर आएगा। ये लाइन नहीं है ये, लेकिन थोड़ा सा इसमें दामन हल्का सा चौड़ा है, तो एक इंच हमारा ये नीचे से बढ़ा हुआ है, बाकी सब सेम रहेगा। और इसकी ऐसे ही कटिंग कर लेंगे जैसे मार्किंग की है, नॉचेस लगा लेंगे और बैक और फ्रंट को अलग करेंगे। और फ्रंट में हम यहाँ पे आर्म होल की शेपिंग को कट करेंगे और हम यहाँ पे बैक वाले पैनल में अब नेक लाइन कट करेंगे। तो तीन से पौने तीन इंच आप रख सकते हैं। मैंने थ्री बाई थ्री का यहाँ पे गला बनाया है, तीन इंच इसकी चौड़ाई है और तीन इंच इसकी गहराई है। सिंपल राउंड नेक बना लिया है। अब ये हमने स्लीव्स के लिए फैब्रिक ले लिया है। तो इस तरह आप देख सकते हैं, यहाँ मैंने फैब्रिक को फोर फोल्ड कर लिया है। बाईस इंच की हमें स्लीव्स रेडी चाहिए। सिलाई के लिए हम छः इंच पे मार्क करेंगे और हम एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे स्विंग अलाउंस के लिए। तो सेवन इंच की मैं यहाँ पे स्लीव्स कट करूँगी। तो यहाँ पे हमने थ्री इंच पे मार्क कर लिया है, स्लीव्स की शेप ड्रॉ करेंगे।
इस तरह हमने यहाँ पे स्लीव्स की शेप ड्रॉ कर ली है और ये सिक्स इंच का हमने स्लीव्स काट लिया है। अब यहाँ पे ग्रीन वाली स्ट्रिप लगाएँगे हम तो ये मैंने थ्री इंच की ली है और ये वाला फैब्रिक भी हमारा सेवन इंच का है। दोनों स्लीव्स के लिए एक साथ ही कट कर रहे हैं हम तो इस तरह दोनों को बीच से अलग कर लेंगे। और हमारा यहाँ पे ये पैटर्न भी कट गया है और ये ग्रीन वाली जो स्ट्रिप थी हमारी उसी के साइज़ की हमने ब्लू स्ट्रिप भी ले ली है। ब्लू हमारी यहाँ आएगी इसके बाद और इसके बाद हमारा मस्टर्ड। तो सेवन सेवन इंच का हमें ये सारा ले लेना है जो सिलने के बाद सिक्स इंच का हो जाएगा। मस्टर्ड वाले में हमें अंदर ब्लू चाहिए तो इस तरह हमने ये देखिए यहाँ पे इसको रख लिया है। अब हम इसकी स्लीव्स की कटिंग करेंगे। पहले हमने जॉइंट लगा लिए थे, मस्टर्ड वाले का भी जॉइंट नहीं लगा हुआ है। ये देखिए कपड़े को उल्टा इस तरह रखना है और इसके साइड साइड यहाँ से हमें थोड़ा सा छोड़ देना है ऊपर से, यहाँ भी छोड़ देना है इस तरह और इसको स्टिच कर लेना है। तो यहाँ से मैंने छोड़ के इसको स्टिच कर लिया है। कोने कट कर लेंगे जिसे फोल्ड करने में इजी रहेगा। और यहाँ से जो हमने छोड़ा था वहाँ पर भी कट लगा लेंगे और इसको बाहर की तरफ निकाल लेंगे और फिर स्लीव्स अटैच कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह हमने स्लीव्स अटैच कर लिए हैं। अब यहाँ पे आर्म होल की भी कटिंग कर देंगे और इस तरह यहाँ पे इसको स्टिच करके लाएंगे जिससे ये कुछ इस तरह का हो जाएगा। अब हम इसमें नेकलाइन बनाएंगे। तो मैंने कैनवास ले लिया है जिस पे हम यहाँ पे थ्री इंच का चौड़ाई और थ्री इंच का गहराई में एक गोल गले की शेप ड्रॉ कर लेंगे। लेंथ रखेंगे साढ़े चौदह inch, fourteen and half inch और यहाँ पे हम राउंड नेक की शेप ड्रॉ करेंगे। वन इंच यहाँ पे हम एक्स्ट्रा लेंगे और इसकी भी कटिंग कर लेंगे। अंदर से गले की कटिंग कर लेंगे और यहाँ पे हमें बहुत कम थोड़ा सा ही इस तरह कट करके इसको कपड़े पे पेस्ट कर लेना है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे, साइड में कट लगाएंगे और इस पर सिलाई लगा लेंगे। सेंटर का कट लगा लिया है। अब कुर्ती के फ्रंट पे इसको इस तरह रख के सिल लेना है और यहाँ बीच से कट लगा देंगे, नॉचेस लगा लेंगे और इस तरह ये हमारा गला रेडी हो जाएगा। थ्री इंच यहाँ पे हम इसको ओपन रखेंगे और नीचे स्ट्रिप लगा लेंगे। यहाँ हमने सितारे ले लिए हैं सीक्वेंस, तो पहले बड़ा सितारा लेंगे और फिर उसी के ऊपर छोटा सितारा लेंगे और यहाँ पे मोती जिसको पोत कहते हैं वो लेंगे और इस तरह मोती को छोड़ के सितारे में से टाका वापस करेंगे और इसको टक कर लेंगे।
और फिर यहाँ पे हमें छोटा वाला सितारा लेना है और एक मोती फिर से डालना है, गोल्डन कलर का है ये। और फिर इसको मोती को छोड़ के सितारे में निडल को वापस कर लेना है। तो इस तरह एम्ब्रॉयडरी करनी है पूरा जहाँ तक हमने ये प्लैकेट बनाया था वहाँ तक, और दूसरी साइड से हम इसको लंबा रखेंगे। अब यहाँ पे फोर फोर इंच के गैप पर मैं इनको लगा रही हूँ निशान को। पहले निशान हमने सीधे लगाए थे, अब हम उसके सेंटर से ले रहे हैं। तो फोर इंच की मैं यहाँ पे गैपिंग रख रही हूँ। अगर आप इसको थोड़ा और घना करना चाहें तो थ्री इंच की गैपिंग भी काफ़ी रहेगी। एम्ब्रॉयडरी फ्रेम में लगाकर यहाँ पर हम इसको पहले छोटे सितारा और मोती को टक कर लिया है। अब उसके बाद यहाँ पे बड़ा सितारा और उसके ऊपर फिर हम छोटा सितारा और छोटा मोती यहाँ पे लेंगे और उसको इस तरह टक कर देंगे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छा सा ये लुक आने वाला है। चीप एंड बेस्ट ये आपकी ड्रेस होने वाली है। अब हम यहाँ पे भी एक लाइन बनाएंगे और दो लाइन ग्रीन पे बनानी है हमें। तो यहाँ पे एक सितारा छोटा और एक बड़ा इस तरह लगाना है जैसे हमने नेक लाइन पर लगाया था। हैंड नीडल से इजीली आप इसको बना सकते हैं। तो ये मैंने बना लिया है और यहाँ पे ग्रीन वाले पे हमने ये दो लाइन बनाई हैं। अब हम इसमें यहाँ पे थ्री थ्री इंच के गैपिंग रखेंगे और यहाँ पर भी हम सेम करेंगे जैसे हमने कुर्ती में किया था, सितारा और मोती लगाया था। अब हम इसके शोल्डर जॉइंट कर लेंगे, फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे। फिटिंग की सिलाई लग चुकी है, शोल्डर जॉइंट हो चुके हैं। अब हम यहाँ पे स्लीव्स के लिए देख लेंगे। तो स्लीव्स जितना हमारा रहेगा उतना यहाँ पे लेके और मार्क कर लेंगे। तो इस तरह हमें यहाँ से इसको स्टिच कर लेना है और फिर स्लीव्स जॉइंट कर देने हैं। अब हमें यहाँ नीचे पलटा पट्टी का इसमें शो हो रही है तो हमें वो भी लगानी है। तो यहाँ पे जितना आपके चाक के बाद जितना एक्स्ट्रा मार्जिन है उसको मार्क कर लेना है। फ्रंट और बैक में सेम करना है। नीचे हमें हाफ इंच सिर्फ फोल्ड करना है क्योंकि हमारे पास यहाँ पर इतना ही कपड़ा है। और यहाँ हमें सेम जितना भी हमारा सिलाई का मार्जिन है चाक के बाद उतना लेके पूरा यहाँ पे इस तरह चौक से ड्रॉ कर लेना है। आप चाहें तो आयरन से भी यहाँ पे क्रीज बना सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने स्ट्रिप ले ली है जिसको लब की सिलाई लगा ली है बिल्कुल किनारे की, और इस तरह चाक से थोड़ा सा ऊपर इसको रख के लगाना शुरू करेंगे।
एक साइड हमने पहले ही सिलाई लगाई हुई है और दूसरी साइड से हम इसको दबा के सिलना शुरू करेंगे। पूरा नीचे तक लाएंगे सिलकर और सिलाई उतार लेंगे और कट कर देंगे और फिर इसको टर्न करेंगे और फिर अगेन इसको उसी मार्क पे जहाँ हमने करा था सिलना शुरू कर देंगे। अगर आप इसकी डिटेल वीडियो चाहते हैं तो मैं आपको अलग से वीडियो बना दूंगी, या मेरे चैनल पे और भी इस तरह की वीडियो है जिस पे मैंने पलटा पट्टी लगाई है तो उसका लिंक मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी। इसमें मैंने ज़्यादा डिटेल में नहीं बताया है क्योंकि हमने सिर्फ इस कुर्ती को रिक्रिएट किया है, तो इसमें स्लीव्स और एम्ब्रॉयडरी का थोड़ा डिज़ाइन था। तो इस तरह ये ये ग्रीन वाले पर ये ब्लू वाली पट्टी शो होगी चलने में, तो ये काफ़ी अच्छा लुक आएगा। स्लीव्स की वजह से कुर्ती में थोड़ा डिफरेंट लुक आ रहा है, तो हमने ब्यूटीफुली इन्हें बना लिया है। सो ये रहा फाइनल लुक। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और अपना सजेशन कमेंट के ज़रिए हमें दे दिया करें। Thanks for watching.